Hey everyone, I am Pawan from TCML and आपको यहाँ पर एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा है। एंड मैं आपसे बोलूँ कि चलो इस ट्रायंगल को एनाटॉमी की लैंग्वेज के अंदर एक्सप्लेन करो। एंड एनाटॉमी की लैंग्वेज मतलब कि आपको बताना है बॉर्डर, सरफेस, ओके, उन्हीं की बात करनी है। तो देखिए आप क्या बोलोगे कि सर मुझे इस ट्रायंगल को देखकर लग रहा है कि इस ट्रायंगल के पास क्या है, थ्री बॉर्डर है। मतलब कि एक बॉर्डर ये हो गया, एक बॉर्डर ये हो गया और एक बॉर्डर ये हो गया। एंड इस ट्रायंगल के पास सर थ्री एंगल भी है। एंगल मतलब कि ये वाला बॉर्डर और ये वाला बॉर्डर जहां पर मिल रहा है, तो देखिए इन दोनों बॉर्डर ने यहाँ पर क्या बनाया, एक एंगल बनाया। तो देखिए this is number one angle, number two angle, number three angle. And इस ट्रायंगल के पास सर मुझे टू सरफेस भी दिखाई दे रही हैं, मतलब कि एक तो हो गई ये वाली पूरी की पूरी और एक होगी इसके पीछे, यानी कि ये वाली। ओवरऑल सर मुझे इस ट्रायंगल के अंदर तीन चीज़ें दिखाई दी और इन तीन में से नंबर वन क्या है, बॉर्डर, यानी कि थ्री बॉर्डर। नंबर टू क्या है, एंगल, यानी कि थ्री एंगल। और नंबर थ्री क्या है, सरफेस, यानी कि टू सरफेस। ओके, एंड अब आप बोलेंगे कि सर चलो हमने सब कुछ बता दिया जो भी आपने पूछा, पर सर आप बताना क्या चाहते हो, इस ट्रायंगल से हम क्या समझेंगे? तो देखिए इस ट्रायंगल के अंदर जितनी भी चीज़ें होती है ना, उसे आप कहाँ पर पढ़ते हो, स्केपुला बोन के अंदर। मतलब कि जब आप स्केपुला बोन को पढ़ोगे तो इसे आप पढ़ते हो टू पार्ट के अंदर, मतलब कि body of scapula and process of scapula. And इस ट्रायंगल के थ्रू हमने क्या समझा है, बॉडी ऑफ स्केपुला, मतलब कि जो ये स्केपुला बोन है इसके जितने भी प्रोसेस है, मतलब एक प्रोसेस ये वाला हो गया, ओके, मतलब दो प्रोसेस यहाँ पे होते हैं, तो इनको मैंने उड़ा दिया, मतलब यहाँ से काट दिया एंड इस वाले प्रोसेस को काट दिया, तो बच्ची जितनी भी स्केपुला है ना वो आपको दिखाई देती है ट्रायंगल शेप की, और वही क्या होती है, बॉडी ऑफ स्केपुला। मतलब कि मैंने स्केपुला से सारे प्रोसेस हटा दिए हैं, तो क्या बचेगा, बॉडी ऑफ स्केपुला, और वह हमें कैसी दिखाई देती है, ट्रायंगल शेप की। एंड इस ट्रायंगल के अंदर मैंने क्या बताया था, three border, three angle and two surface. तो वही चीजें आपको कहाँ मिलेगी, बॉडी ऑफ स्केपुला के अंदर। तो देखिए ये ट्रायंगल मैंने ऐसे रख दिया एंड देखिए ये क्या है, ग्लिनोइड कैविटी, एंड यहाँ पे क्या बनता है, शोल्डर जॉइंट ऐसे, और आपको पता होगा कि शोल्डर जॉइंट यहाँ पे बन रहा है, मतलब कि ये क्या होगा, लेटरल, ये क्या होगा, दिस इज मीडियल, ये कहाँ होगा, ऊपर की तरफ यानी कि सुपीरियर, और ये क्या होगा, इंफीरियर। तो आई होप आप साइड डिटर्मिनेशन समझ गए होंगे। ओवरऑल ये क्या है, दिस इज लेटरल, क्योंकि ये क्या है, ग्लिनोइड कैविटी। एंड अब हम आते हैं बॉर्डर के नाम पर, एंगल्स के नेम पर और सरफेस के नेम पर। तो सबसे पहले हम सरफेस की ही बात करते हैं। तो देखिए मैंने इस ट्रायंगल के अंदर टू सरफेस की बात की थी, एक तो ये हो गई, एक इसके पीछे वाली हो गई। तो देखिए यहाँ पर भी टू सरफेस है, एक तो ये हो गई और एक ये पूरी की पूरी हो गई। तो ये वाली क्या होती है, दिस इज वेंट्रल या बोल दीजिए anterior surface of body of scapula. ये क्या होती है, ये पूरी की पूरी, ये पूरी की पूरी क्या होगी? पोस्टीरियर या डोर्सल सरफेस ऑफ स्केपुला। तो ओवरऑल मैंने यहाँ पर टू सरफेस की बात कर ली एंड थ्री बॉर्डर कौन से होंगे? तो वन बॉर्डर ये हो गया, वन बॉर्डर ये हो गया, वन बॉर्डर ये हो गया एंड ये लेटरल है तो ओवरऑल ये क्या होगा? This is lateral border of scapula, lateral border of body of scapula. ये क्या होगा? पूरा का पूरा medial border of body of scapula and ये पूरा का पूरा क्या होगा यहाँ पर? This is the superior border of body of scapula. तो मैंने यहाँ पर थ्री बॉर्डर की बात कर ली। देखिए रटने के नहीं है, आपको देखिए ना यार, यहाँ पे शोल्डर जॉइंट होगा तो ओवरऑल ये क्या होगा? दिस इज लेटरल, तो ऑफकोर्स ये क्या होगा? दिस इज मीडियल, तो ये मीडियल बॉर्डर हो गया ना, ये लेटरल हो गया और ये ऊपर है यानी सुपीरियर हो गया। कॉमन सी बात है भाई। एंड थ्री एंगल कौन से होते हैं? तो देखिए आपको स्केपुला थोड़ी यूं दिखाई देगी क्योंकि हमें यहाँ पर शोल्डर जॉइंट बनाना है। ओवरऑल जो ये वाला एंगल है ये थोड़ा ऊपर हो गया, तो इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं? सुपीरियर एंगल। मतलब कि जहाँ पर लेटरल बॉर्डर और सुपीरियर बॉर्डर आके मिल रहे हैं तो वहाँ पर एक एंगल बन गया। अरे एंगल पढ़ते हो ना यार मैथमेटिक्स के अंदर, तो वही एंगल है। तो ओवरऑल मीडियल बॉर्डर और सुपीरियर बॉर्डर जहाँ पे आकर मिले वहाँ पर एक एंगल बन गया और इसे ही हम क्या बोलते हैं? सुपीरियर एंगल। क्योंकि मैंने बोला कि स्केपुला थोड़ी ऐसे टिल्ट होती है, अगर टिल्ट हो गई तो ये वाला एंगल ऊपर की तरफ चला गया, इसीलिए बोल दिया सुपीरियर एंगल। एंड जैसे ही टिल्ट हुई तो ये वाला एंगल कहाँ चला गया? लेटरल साइड। तो ओवरऑल ये क्या होगा? Lateral angle. एंड ये नीचे की तरफ है तो इसे क्या बोलेंगे? Inferior angle. ओवरऑल मैंने यहाँ पर स्केपुला की बॉडी के अंदर जो थ्री बॉर्डर होते हैं, जो थ्री एंगल होते हैं और जो टू सरफेस होती हैं, उनकी बात कर ली है। एंड अब तक मैंने इस वीडियो के अंदर किसकी बात की है? बॉडी ऑफ स्केपुला की बात की है, यानी कि ट्रायंगल की बात की है। अरे यार मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना कि स्केपुला बोन को हम टू पार्ट के अंदर पढ़ते हैं। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे? Body of scapula. Second number पे क्या पढ़ेंगे? Process of scapula. And body के अंदर हमने क्या पढ़ा? इस ट्रायंगल को, यानी कि three border, three angle and two surface, ये सारे हमने पढ़े हैं बॉडी ऑफ स्केपुला के अंदर। एंड अब हम आते हैं प्रोसेस ऑफ स्केपुला के ऊपर। एंड स्केपुला के प्रोसेस के अंदर हम थ्री प्रोसेस पढ़ते हैं और इनमें से नंबर वन क्या है? कोरेकोइड प्रोसेस। मतलब कि जो प्रोसेस मैंने अभी राइट हैंड से पकड़ रखा है यही क्या है? कोरेकोइड प्रोसेस। देखिए यहाँ पर कोरोनोइड प्रोसेस मत बोल देना, क्योंकि जो कोरोनोइड प्रोसेस होता है वह कहाँ पर प्रेजेंट होता है? अल्ना बोन के पास। तो देखिए ये क्या है? अल्ना बोन। एंड ये वाला प्रोसेस जो मैंने अभी हाथ से पकड़ रखा है यही क्या है? कोरोनोइड प्रोसेस। इसे कोरेकोइड मत बोल देना, क्योंकि कोरेकोइड प्रोसेस कहाँ होता है? स्केपुला बोन के पास। एंड कोरोनोइड कहाँ होता है? अल्ना बोन के पास। एंड तीन प्रोसेस में से सेकंड प्रोसेस कौन सा होता है? स्पाइनियस प्रोसेस। तो देखिए जो प्रोसेस मैंने अभी हाथ से पकड़ रखा है यही क्या है? स्पाइनियस प्रोसेस। देखिए इसको उड़ा देना, जो प्रोसेस मैंने अभी राइट हैंड से पकड़ रखा है, ये वाला राइट हैंड से यानी कि ये वाला, तो यही क्या होगा, this is spinous process. And जो प्रोसेस मैंने अभी लेफ्ट हैंड से पकड़ रखा है वो क्या है, एक्रोमियन प्रोसेस, यानी कि ये वाला, this is acromion and this is spinous. और ये कौन सा है, this is coracoid. तो ओवरऑल मैंने यहाँ पर थ्री प्रोसेस की भी बात कर ली जो कि स्केपुला बोन पर प्रेजेंट होते हैं। तो इसी के साथ हमारी स्केपुला बोन पूरी की पूरी फिनिश होती है। एंड मैंने इस वीडियो के अंदर क्या बात की है, एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ स्केपुला, मतलब कि जब आपको कोई स्केपुला बोन हाथ में पकड़ाता है और आपसे पूछता है कि बताओ ये वाली स्केपुला बोन के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं, तो आपको वो सारी चीज़ें इसी सीक्वेंस में बोलनी है। मतलब कि वो क्या पूछ रहा है, एक्सटर्नल फीचर्स। एंड आपको कैसे बताना है कि स्केपुला बोन, इसके पास बॉडी होती है, प्रोसेस होते हैं, बॉडी के अंदर थ्री एंगल, थ्री बॉर्डर और टू सरफेस होती है, एंड प्रोसेस के अंदर थ्री प्रोसेस होते हैं। ओके, एंड आज की वीडियो यहीं पर फिनिश होती है। बाय।